आई कुम्राशी कैसे हैं आप सभी स्वागत है आप सभी कमेले चानल पर आज हम आपकी रीडिंग कर रहे हैं अगर किसी समस्या में आप वसे हुई है इस समय में तो ये रीडिंग आपके लिए हो सकती है ये जनल रीडिंग है हो सकता है ये रीडिंग आपसे रेजोनेट करे हो सकता है यह reading आपसे resonate ना भी करें हो सकता है इसका हुई पांक कुछ हिस्सा आपसे resonate कर जाए ठीक है अगर आप इस reading से connect होना चाहते हैं तो reading स्टार्ट करने से पहले मैं आपको बोलूगे कि थोड़ी सी breathing exercise कीज़े गाइस और JNPT 1 शक्ति से आप believe करते हैं जिन पर भी जिन से connected रहना है ठीक है और receiving mode में रहना है आपकी intuition ही बिटर जानती है कि आपर जो भी messages दिये जा रहे हैं वापी किस एविया के लिए हैं कहां पर आपको देने हैं तो उन messages को वहां लोने की कोशिश कीज़े तो यहां पर चुमने में कार्ट निकाल चुकी हैं तो यहां पर वह है यहां पर world की energies ठीक है और पहला card है आपकी life में क्या problem चल रही है यहां पर है justice और page of swords ठीक है और उसकी उपर है यहां पर four of cups ठीक है यहां पर है knight of pentacles and knight of wands ओके और last की जो मारे cards है यहां पर यहां पर है nine of swords और king of wands जिसे clarify किया है nine of pentacles ने ठीक है यहां पर जो कुछ मैंने oracle messages भी निकाले थे हैं आपके spirit guides के तो पहला message है यहां पर you are a lot tougher than you think you are okay next है यहां पर chimpanzee use both your intuition and your intellect to solve the problem or get answers to your question okay next है यहां पर seagull now is the time for deep emotional healing और यहां पर angels की तरब से भी message निकाले थे healer of emotions आया है आपके लिए ठीक है जो की है queen of cups healer of emotion eight of thoughts eight of swords and positive recognition यह sun card है ओके तो yes Aquarius कुम्राशी sorry background noise को avoid कीजेगा अगर आपको आ रही है तो थोड़ा सा काम चल रहा है आप उसे छोड़ रहे हो पीछे और आप जो है धीरे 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 ग्राज्वली जो है आगे बढ़ रहे हो आपका mind space भी अपर देखा जाएना है कि अभी वो लोग हो सकते हैं जॉब हो सकता है करियर पाथ हो सकता है thoughts हो सकते हैं आपके कुछ भी चीज़े हो सकते हैं उन्हें आप basic अदी पीछे छोड़ करके आगे बढ़ने के लिए समय ready हो ठीक है लेकिन ये छीज़े धीरे धीरे चल रहे है ऐसा नहीं कि आप पूरी तरीके से हीर हो चुके हो ऐसा नहीं है कि आप पूरी तरीके से आगे बढ़ चुके हो नहीं धीरी धीरे धीरे आप आगे बढ़ रहे हो यहाँ पर भी देखेंगे यह cycle अगर complete हो रहा है यह lady आगे बढ़ रही है बट अभी भी यह पीछे देख रही है तो इस moment पर सबसे जाला तो आपके लिए क्या ज़रुरी है balance maintain करके चलना इसके दोनों हातों में wants देख रहे हों कैसे balance करके चल रही है उपर नीचे नहीं देख रही है तो आपको अपनी life में इस समय हर चीज़ को लेकर balance create करना होगा अभी वोच आपके masculine energies है feminine energies है मतलब yin और yang की energies है आपकी जहाँ पर routine hope ठीक है day to day life का routine है जहाँ आपका thought pattern है कुछ भी है ठीक है आपको basically balance करकर के चलने की जरूरत है ठीक है दूसरी बात अब बात करते हैं आपके problem की तो यहाँ पर justice की energies है और यहाँ पर page of source के energies है यहाँ पर जो मुझे message मिल रहा है आपके लिए आप अपनी life में ना कोई balance decision ने ले पा रहे हो अभी आप जो हो कोई एक situation में start हो आपको action लेना है आपको आगे बढ़ना है आपको decision लेना है और उस पर आपको कदम आगे बढ़ाने है पर आप अभी उस energies में हो नहीं ठीक है आपके अंदर का confidence अभी उतना high नहीं है थोड़ा confidence की कमी है या फिर मैं कोई की साथ ही साथ balance की भी कमी है क्योंकि आप balance decision ने मना पा रहे हो आप confused हो अगर आपको decision लेने के बारे में सोच भी रहे हो तो सो तहे के doubts आपके अंदर आ जाते हैं कि मुझे चलना है या नहीं चलना है इस तरफ कैसे करूं कैसे नहीं करूं 11111 और 1111 की energies बहुत जादा है इहां पर आप लोगों के लिए आ रही है इस समय में ठीक है और इसी situation के लिए जो आपके लिए आपके लिए आप डिवाइन क्या बोल रहे है ना कि आपको जो है अभी इस moment पर जो है आपको दोनों चीज़ों को balance करके चलना होगा यहां पर intuition भी काम करेगी आपकी बनलब intuition को भी use करना है आपको और आपके intellectual जो mind है उसको भी आपको use करना है ठीक है आप ऐसा नहीं कर सकते कि balance किसी कहते है balance तो यही कहते हैं आपका देल और दिमाग का balance ठीक है तो दोनों को balance करके ही basically आपको decision लेना है और मैं यहां पर देख रही हूँ कि आपकी तरफ ना कोई ना कोई opportunity इसमें divine आपको दी हुई है आपकी तरफ है आपके आसपास है और intuitively कहीं आपको भी यह पता है कि यह मेरे ल ही नहीं हूँ ठीक है आप अभी उस mature energies में ही नहीं हूँ आप बहुत केरलेस हो रहे हो इस जो new beginning है या फिर यह जो offer है जो आपकी तरफ एक offer की तरह मतलब offer के लिजे chance के लिजे जो आपको मिल रहा है आप उसको लेकर के बहुत ignorance दिखा रहे हो आप उसको बहुत lightly ले रहे ह क्योंकि यहां पर page of cups की भी energies है और temperance की भी card है ठीक है तो page of cups क्या है ना यह बहुत ही immature person होता है ठीक है यह अपनी दीखे हालक ही highly intuitive person होता है बट मुझे आपके लिए यहां पर क्या नजर आ रहे है ना कि आप अपनी intuition को following नहीं कर रहे हो आप अपनी emotions को use भी नहीं कर रहे है बट आप कहीं न कहीं उस moky को यहां पर खो रहे हो और यहां पर आपके angels आपके spirit guides जो है आपकी यहां पर मदद कर रहे हैं वो आपके साथ हैं बस वो आपको आपको इस moment मतलब आपके साथ ऐसा definitely हो रहा होगा आपको बहुत जादा जिसे कहते हैं कि number synchronicities आपको दिख करने का अपनी presence feel कराने का आपने आपको बताने का चीक है और और बहुत चीजे होती है जिसे feathers यहां बहुत चीजे होती है तो लेकिन आपके साथ number synchronicities बहुत जादा हो रही होंगी क्योंकि यहां पर आपके साथ 10 10 की उर्जा 10 10 आपको बहुत जादा दिख रहा होगा double one double one आपको दिख रहा होगा 12 और 21 mirroring numbers और 12 12 की उर्जा मुचे यहां पर दिखाए दे रहे है ठीक है 99 की भी energies यहां पर है ठीक है तो आपको वह बताना चाहा रहे है इस समेधी अपनी life में balance लेकर के आओ अपनी emotions को balance करो ठीक है आपको ना अपनी आपको आपको अपको बाद में chance मिल जाएगा बाद में कर लेंगे तो आपको यहां पर बुला जाना है और एक बार यह चीज छूट गई ना तो यह चूट जाएगी ठीक है यह आपको chance मिला हुआ है अभी वक्त है उस पर काम करने का सबसे पहले तो आपको यहां पर क्या करनी की ज़रत है ना आपको आप यहां पर ना किसी चीज को लेकर के बहुत जादा देखी यहां पर actions के card है ठीक है अभी आप अपनी लाइफ में जो भी कुछ करना चाहते हो क्योंकि यहां पर positive recognition है यहां पर sun की energies success तो आपको मिलेगी मिलेगी पर पहले balance create कीज़े आप लोग बहुत जादा ना काम को अटका देता है आपके अंदर जो ideas आ रहे होते हैं उनको अटका देता है आप उन ideas को लेकर कि आप action नहीं ले पाते हो ठीक है और एक stress वाली जब आप पूरी तरीके से अपने काम को नहीं कर पाते हो ना action नहीं ले पाते हो अपने ideas के साथ आगे नहीं बढ़ पाते ह तो आपको हो जाते हैं बहुत ज़्यादा stress यहां ठीक है क्यों क्योंकि आपकी जो potential है आप उस हिजाब से चल नहीं पा रहे हो ठीक है अभी वो reason रही है कि आप balance नहीं हूं ठीक है आपकी emotions balance नहीं है आपकी life में कहीं न कहीं आप imbalance हूं ठीक है आपको grounding की भी बहुत आते हैं self negative talk करना ठीक है अपने आप से negative talk करना ओके बिना बात के overthinking में टापन करना पास्ट में जो चीज़े मैं भोल रही हूं न अभी पास्ट में क्या है न अभी पास्ट पूरी तरीकी से release हुआ नहीं है अब धीरे धीरे ऊपर उसे बाहर आ रहे हैं धीरे धीरे पर सोच करके आप जब इस energies में चले जाते हो ना इन उसोच के energies में चले जाते हो overthinking में आप लोग चले जाते हो तो divine आपको यहां पर ही बोल रहेंगी कि भई अपनी कीमत को पहचानू ठीक है अपने उपर काम करना start करो self love और emotions की healing करना आप यहां पर start कीज़े अपनी emotions को heal life में जहां जहां भी आप out of balance हो और चीजों को light लेना बंद कर दीजे इग्नोर करना बंद कर दीजे जो divine के signs आपको यहां पर मिल रहे हैं आपकी intuitions आपका दिल जो आपको बता रहा है उसको इग्नोर करना बंद कर दो आप यह आपके लिए एक alert है ठीक है यह आपके लिए रहे हैं यहां और आपको उसको बहुत हलु है यह चीजों से deal कर सकते हो आपको खुद को नहीं बता आपनी potential का ठीक है efforts में ही डाल रहे हो और यहां पर एक message और है आपके लिए कि अपनी creative side से connect होने के लिए आप पर बोला जा रहे हैं आपका जो भी passion है जो भी आपके अंदर gift है ठीक है उसके सब connect होई है किसी चीज़ को और beautiful कैसे बनाया जादा है ठीक है वो उस तरह के thoughts आपके अंदर आने चाहिए ठीक है कोई project अगर आप normal way में भी कर रहे हो तो उसको आप और किसने अच्छे से create दिखा सकते हो कर सकते हो beautiful मिना सकते हो वैसे thoughts दाना वैसे काम करना आपको जरूरी है ठीक है ताकि आप इस तरह की बोरियत वाली energy से बाहर आ जो कुछ लोगों के लिए हापर मुझे ये भी message विल रहा है कि आप लोग किसी काम को ना बहुत पुराने तरीके से करते आ रहे हो तो उसमें जो है आपको कुछ नया add करने की जरूरत है कुछ नया idea की लाने की जरूरत है मतलब नए धंग से जैसे देखिए समय बदलता है ठीक है तो आपको भी यहां पर थोड़ा बदलाव लाने की जरुरत है क्योंकि पुरानी चीजों में आप अग्जस नहीं हूपा रहे हो उस तरहे की चीजों से आप connect नहीं हूपा रहे हो तो आपको भी कुछ नया एड करने की आप पर जरुरत है और यहां पर जो है आपकी intuition और आपका जो प्रैक्टिकल माइंड जिसे कहते हैं, इंटेलेक्चिवल माइंड आपका जो है, उन दोनों को कनेक्ट करके ही आप अपने लाइफ में डिसीजन और अक्शन बना पाओगे आप लोगों की पास की उज़ा से बाहर आजो, इमोशनली जहां भी स्टफ़ दो, चाहे वो करियर को लेकर के, कोई सिचुवेशन को लेकर के, किसी रिलेशन्शिप को लेकर के, कोई भी चीज आपको हर्ट कर रही है न, कोई भी आपकी एमोशन को गर्बडा रही है, उससे जाओ, आप यहां पर बूला जा रहा है, पानी जादा से जादा आपको पीना है, and healer of the emotions की भी energies हैं यहां पर, देखिए, आपकी psychic powers, आपकी psychic जो है, बहुत strong है, आप number one psychic, जिसे कहते हैं आप वो हो, ठीक है, बट आप पूरी तरीके से उसे connect नहीं हो पा रहे हो, reason वही है, कि आपकी emotions heal नहीं है, यहां पर healer of the emotions की energies है, आप अपने आपको यहां पर खुद से heal कर सकते हो, अगर अपने emotions को आप कहीं express नहीं कर पा रहे हो, तो उनको लिखो लिख करके आप उनको जला दो, यहां को यहांपर message दिया जा रहे है, and the eight of thoughts की energies है, कोई decision है, कहीं आप पू तरना एक courage लाओ, एक हिम्मत लाओ, वो decision लेने का, आगे बढ़ने का, लोगों की परवाह नहीं करनी है, चीजों की परवाह नहीं करनी है, आपके आसपास क्या लोग बोल रहे हैं आपको, जब आप एक्षन लोग है तो सामने वाले लोग आपको किस तरीके से देखेंगे, क क्या बोलेंगे, क्या उनका judgment को पास करेंगे, इन सब चीजों से आपको दूरी बना लेनी है, ऐसे thought आपको नहीं लाने है, ठीक है, और आपो खुल करके जिसे कहते हैं, एक rebel वाली energies भी मुझे आपर नजर आरे, एक strong decision बनाएगे, यहाँ पर वही तो energies आपकी, लेकिन जब आप यहाँ पर बोला जा रहा है, ठीक है, passion से connect होई है, अपनी energies को और high कीजिए, ठीक है, अपनी energies को और high यहाँ पर आपको करने की जरूरत है, आप यहाँ पर बोला जा रहा है, and positive recognition, definitely जब आप अपना hundred percent नहीं, अपना thousand percent होगे, तो आपको वह recognition मिलेगी, वह positive recognition, जो अपनी gifts से connect होने की जरूरत है, और उनको लेकर के आपको अपनी life में decision मनाने की जरूरत है, आपको रुकना नहीं है, ठीक है, yeah, yes my dear, Aquarius, and yes, आपके लिए यहाँ पर grounding की energies है, nature से connect होई है, nature के साथ connect होना आपके लिए जरूरी है, indoor plants लवाना आपके लिए बहुत जरूरी है और थोड़ा एक humble energies में tap in के जोए, ठीक है, humble energies में भी आपको tap in करने की जरूरत है, ठीक है, पर Mother Earth Gaia से आपको connect होने की बहुत जरूरत है, red color की कपड़े आपके लिए बहुत अच्छे रहेंगे, red color आपके लिए बहुत अच्छा है, जितना आप इससे connect होंगे, आपके vibrations उ पाए हूँ, आपको इससे guidance मिली हो, messages मिले हो, मिले हैं तो प्लीज वीडियो को लाइक जरूर कीचे कर, divine को thank you बोलना बिलकुल मत भूलिएगा, अपनों के साथ इस reading को जरूर शेयर कीचेगा, ताकि किसे के लिए अगर इसमें message है, guidance है, तो उन तक यह पहुंच भाएं, औ अब अभी तख चनल को subscribe नहीं किया है, तो please कीचेगा, thank you so much for watching my video, God bless you all, bye bye